सौरभ भारद्वाज सौरभ भारद्वाज यकीनन अपनी पार्टी का रुख रखते हुए आश्वस्त नजर आए। उन्होंने कहा उनकी पार्टी MCD जरूर जीतेगी इस बार, और आम आदमी पार्टी में तो इस ये मानने वाला शायद ही कोई इस वक्त आपको मिले कि वो चुनाव MCD का हार भी सकते हैं, खासकर जब सारे एग्जिट पोल्स ने उनकी जीत की भविष्यवाणी पहले ही कर दी है। लेकिन इस वक्त परिस्थिति वैसी नजर नहीं आ रही है। अब ये स्थिति बिल्कुल उलट हो जाए तो कुछ कहा नहीं जा सकता, जो हो भी सकती है, ऐसा पहले हुआ भी है। और दिल्ली के इन MCD के चुनावों में जहां बहुत छोटे छोटे वार्ड से मतदाता संख्या बहुत कम है, वहां पर स्थिति को बदलते हुए देर नहीं लगेगी। लेकिन फिलहाल हमें आगे नजर चलती हुई आ रही है भारतीय जनता पार्टी, और पीछे इस वक्त कांग्रेस कांग्रेस पार्टी आप देखें सबसे पीछे सात सीटों के साथ नजर आ रही है, छिहत्तर पर आम आदमी पार्टी इस वक्त लीड कर रही है। स्टूडियो में हमारे साथ मेहमान जुड़ चुके हैं, तहसीन पूनावाला जी कांग्रेस पार्टी से इस वक्त हमारे साथ हैं, आम आदमी पार्टी से परविंदर सेठी साहब जो हैं वो हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं,
पीएमईजीपी योजना के तहत 10 लाख लोन लेकर क्या अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हो? इसे लेने के सीक्रेट्स को जानना चाहते हो? तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
और राजीव जी भी हमारे साथ हैं। राजीव, स्वागत है आपके। राजीव टुली साहब, आ, मैं स्वागत कर स्वागत के साथ साथ सवाल सेठी साहब से है मेरा। सेठी साहब, अठहत्तर पर आप, एक सौ पैंसठ पर भाजपा, फिलहाल तो यही तस्वीर नजर आ रही है, एग्जिट पोल कहीं उल्टा ना हो जाए।
जी। देखिए, ये शुरुआती रुझान है, अभी आ, बहुत जल्दी होगा कोई बात कहना। अभी आधे घंटे एक घंटे में सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी और उसके बाद ही हम किसी नतीजे पे पहुंच सकते हैं, क्योंकि एग्जिट पोल एक नहीं बहुत सारी जो सर्वे एजेंसीज हैं उस उनका ऑलमोस्ट सेम ही था, जिसके अंदर आम आदमी पार्टी लीड करती हुई नजर आ रही थी। तो अभी तो ये शुरुआती रुझान है, इसके लिए तो मैं यही कहूँगा कि हम थोड़ा इंतजार करें।
बिल्कुल ठीक, बस लेकिन इतना बता दीजिए कि दिल्ली का एग्जिट पोल मान रहे हैं तो गुजरात का भी मान ही रहे होंगे।
नहीं, एग्जिट पोल जो है एक पिक्चर देता है कि जैसे गुजरात के अंदर भारतीय जनता पार्टी स्ट्रांग है, हिमाचल में कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी स्ट्रांग है और दिल्ली में आम आदमी स्ट्रांग है, उसको मानना ही पड़ेगा। हर व्यक्ति को मानना पड़ेगा कि एग्जिट पोल एक आपको इंडिकेशन देता है, लेकिन बहुत रेयर केसेस में पलट भी जाते हैं रिजल्ट्स।
ये बात सही है कि इस बार सारे सर्वे जो हैं वो उनकी रीडिंग लगभग एक जैसी है, चाहे गुजरात हिमाचल की हो चाहे MCD के चुनाव की हो।
जी जी, मैं वही कह रहा हूं।
बाहर से भी हमारे साथ मेहमान है शहजाद पूनावाला जी, भारतीय जनता पार्टी से जुड़ रहे हैं हमारे साथ। शहजाद, आपका स्वागत है। और साथ ही डॉक्टर अनीत सिंह कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर अनीत, आपका भी बहुत स्वागत है। शहजाद साहब, जैसा अभी बात हो रही थी, किसी ने उम्मीद तो नहीं की थी कि आप दिल्ली के MCD चुनाव में बहुत अच्छा करेंगे। सारे सर्वे आम आदमी पार्टी की जीत दिखा रहे थे, लेकिन शुरुआत में लगा आप बहुत अच्छी टक्कर दे रहे हैं और इस वक्त परिस्थिति उलट दिखाई दे रही है, आप आगे दिखाई दे रहे हैं काफी आम आदमी पार्टी से।
सौरभ जी, ऐसा है कि हम हमेशा जनता के एग्जैक्ट पोल का इंतज़ार करते हैं। आज मुझे संवेदनाएं प्रकट करनी है कि एग्जिट पोल्स ने कहीं ना कहीं MCD Delhi में क्या हो रहा है उसे भांपने में कहीं ना कहीं चूक की है, परंतु साढ़े बारह एक बजे तक फाइनल अंतिम निर्णय नतीजे आ जाएंगे, मैं उसका इंतजार करूंगा। पर एक बात मैं ज़रूर कहूंगा सौरभ जी, बड़ी विनम्रता से, कि जो भी जनता का आदेश या निर्णय होता है उसको हम स्वीकारेंगे। पर एक चीज़ स्पष्ट है कि पंद्रह वर्षों के बाद भी भारतीय जनता पार्टी का जो वोट शेयर है दिल्ली में वो बरकरार रहा है। ये कम से कम आप कह सकते हैं सेफली। इसका मतलब क्या होता है सौरभ जी? इसका मतलब ये होता है कि जो भी काम हम करते हैं MCD के माध्यम से, बगीचे, उद्यान, पार्क्स बनाना हो, हॉस्पिटल्स बनाना हो, जो सफाई के लिए हमने प्रयास किए, ईमानदारी से प्रयास किए, जो भी हमने किया है उसमें लोगों ने अपना, जनता ने अपना विश्वास जताया है। अब जो फाइनल निर्णय आएंगे, नतीजे आएंगे, वो कुछ देर में स्पष्ट हो जाएंगे, उसके बाद विस्तृत रूप से और भी प्रतिक्रिया दे पाएंगे। परंतु एग्जिट पोल्स को आज थोड़ा सा शौक लगा होगा, पर चलता है, एग्जिट पोल्स भी कभी-कभी गलत हो सकते हैं।
देखिए, मैं, मैं भी वही कहूंगा कि इंतजार थोड़ा करना चाहिए, जैसा आपने कहा कि एग्जैक्ट नतीजों का इंतजार, तो थोड़ी देर में वो एग्जैक्ट नतीजे भी हमारे साथ होंगे। डॉक्टर अनीत, लेकिन चाहे एग्जिट पोल हो और अभी तक के जो ट्रेंड्स के नतीजे हो, आप कांग्रेस पार्टी तीसरे नंबर पर है 2017 की तरह, ये तो चले ठीक है, लेकिन डबल डिजिट में भी नजर नहीं आ रही है कांग्रेस पार्टी अभी तक। सारी लड़ाई, सारी टक्कर केवल आम आदमी पार्टी और भाजपा के बीच में नजर आ रही है।
पीएमईजीपी योजना के तहत 10 लाख लोन लेकर क्या अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हो? इसे लेने के सीक्रेट्स को जानना चाहते हो? तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
जी देखिए, जिस तरीके से ये पूरा चुनाव लड़ा गया है, जो गंदगी और वर्सेस करप्शन का एक मुद्दा बनाया गया है, उसमें जो जनता की आवाज थी वो आवाज बनने की हमने भरसक कोशिश की। हमारे अध्यक्ष चौधरी अनिल जी ने पिछले डेढ़ दो महीनों से पूरी दिन रात उन्होंने कोशिश करी, लेकिन हम शायद अपनी बात को जनता तक पहुंचाने में उस तरीके से क्या कामयाबी नहीं हो, मिल पाई हमें। लेकिन जनादेश कुछ भी हो, हम अगर हमें विपक्ष में बैठने का मौका मिलता है तो मैं ये लोगों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि जो जनता का सरोकार है उसको हम दबने नहीं देंगे, चाहे उनका वायुमंडल की हवा की प्रॉब्लम हो, चाहे जल की समस्या हो और चाहे आसपास वातावरण में गंदगी की समस्या हो।
जी।
हम तीनों को लेके दिल्ली वासियों के हित में जो भी काम होता रहेगा हम उसको भरसक करने का प्रयास करते रहेंगे।
ठीक है डॉक्टर साहब, ऐसा है उसके लिए आपको कम से कम सत्ता में आना पड़ेगा, कम से कम कॉर्पोरेशन में सत्ता में आना पड़ेगा, वरना मुद्दे उठाते रहें चले, वो आपकी पार्टी का रोल भी है, आप अपोजिशन में है, लेकिन कंक्रीट काम करने के लिए तो आपके हाथ में कुछ होना चाहिए।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।